Hi guys, how are you all. FR का पेपर हो चुका है और ये एक छोटा सा रिव्यू बना रहा हूं मैं आप सबके लिए। आप सबके लिए मतलब किन बच्चों के लिए? सबसे पहले तो ये पेपर रिव्यू मैं बोलूंगा कि वो बच्चे देखें जिनका नवंबर 24 में अटेम्प्ट है। अब मुझे पता है कि जो मई 24 वाले यूट्यूब पे चिपके हुए हैं वो भी देखेंगे। हाईली रिकमेंडेड है कि वो मत देखना, पर ठीक है अगर देख भी रहे हो तो इसको इग्नोर कर देना, फिर अपनी एएफएम की पढ़ाई में घुस जाना। अब पेपर रिव्यू बना रहा हूं, शॉर्ट पेपर रिव्यू। यहां पर मैं आंसर डिस्कस नहीं करूंगा, मैं आपको ये बताऊंगा कि पेपर का लेवल कैसा था और हर एक क्वेश्चन में क्या-क्या पूछा गया था। चलिए बात करते हैं। आप सबको पता है कि 30 मार्क्स जो होते हैं वो एमसीक्यूज होते हैं और 70 मार्क्स जो होते हैं वो डिस्क्रिप्टिव होता है। सबसे पहले जो एक न्यूज अभी फैल रही है और मेरे पास भी आई, एमसीक्यू जो होता है पेपर वो आप लोगों से ले लिया जाता है, बट इस बार वो लीक हो गया। एमसीक्यू पेपर ही लीक कर दिया और वो पूरी उसकी पीडीएफ फाइल घूम रही है पूरे मार्केट में। तो उसके बेसिस पर मैंने अपना एनालिसिस किया है कि एमसीक्यू में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए। वैसे तो ये पता नहीं चलना चाहिए था कि एमसीक्यू में क्या पूछा गया, बट किसी स्टूडेंट ने शायद फोटो खींच लिया था पेपर खत्म होने से पहले ही। बोला जा रहा है कि 4:30 बजे पेपर खत्म होने से पहले ही फोटो खींच लिया। तो मैं आपको वो भी बताऊंगा कि एमसीक्यूज का लेवल क्या था। पहले बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव। अगर आप मुझसे पूछो कि पेपर का लेवल कैसा था, टफ था, मॉडरेट था, तो देखो मैं अपना आपको ओवरव्यू बता रहा हूं, मैं अपना व्यू बता रहा हूं। मेरा व्यू बाकी स्टूडेंट से अलग हो सकता है, ये हर किसी का अपना अपना है। मेरे हिसाब से पेपर इजी था। आ, बच्चे बोल रहे हैं कि सर कंसोलिडेशन वाला क्वेश्चन आया था एसोसिएट के साथ मिलाकर, वो नहीं बना, बाकी सब बना। बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि वो एक ऐसा क्वेश्चन था जिसमें एक्सपेक्टेड नहीं था कि कंसोलिडेशन के साथ साथ एसोसिएट की भी पूछा जाएगा। अब मेरे हिसाब से पेपर इजी था, but yes of course paper was lengthy. और मुझे बताओ ना, लेंदी पेपर नहीं आता है ऐसा हमें हमने कब देखा है? FR का पेपर हमेशा से प्रॉपर लेंदी ही आता है। तो क्या था आप देख लीजिए। सबसे पहले पहला question was subsidiary and associate, consolidation और एसोसिएट पर था, 14 मार्क्स का क्वेश्चन था, ठीक है। इसमें कौन कौन से एडजस्टमेंट थे? अनरियलाइज्ड प्रॉफिट डाउनस्ट्रीम वाला, गुडविल का इंपेयरमेंट था, डिविडेंड का एडजस्टमेंट था, बोनस था और इंटर कंपनी सेट ऑफ था। बस पॉइंट ये था कि ये स्पेशल क्वेश्चन क्यों बन गया, क्योंकि इसमें एसोसिएट कंपनी भी आ गई, तो आपको इक्विटी मेथड भी फॉलो करना था। अब ये क्वेश्चन था 14 मार्क्स का। यहां पर मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि जो मैंने मास्टर प्रॉब्लम दिया था कंसोलिडेशन का, उसमें ये सारे के सारे एडजस्टमेंट हुए हैं। अपने मास्टर प्रॉब्लम के अंदर सारे के सारे एडजस्टमेंट्स अपने कवर हो गए। हालांकि मैंने उसके अंदर एसोसिएट नहीं डाला था, बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये सारे एडजस्टमेंट जो बोनस वगैरह है वो सब चीजें हमने कवर किए थे, तो बच्चों को बहुत आसान गया होगा अगर कुछ बच्चों ने अटेम्प्ट किया होगा। आप मुझे कमेंट पे जरूर बताना कि आपने ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया कि नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि 80% बच्चों ने इसको चॉइस में इसको, इसको शायद अटेम्प्ट ना किया हो या फिर छूट गया हो।
अब बात करते हैं उन क्वेश्चंस की जो बचे हुए क्वेश्चंस थे जिनमें से कोई भी चार करने थे। तो एम्बेडेड डेरिवेटिव वाला क्वेश्चन आ गया, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट एम्बेडेड डेरिवेटिव वाला क्वेश्चन आया। ये अपने मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में भी था। कौन कौन से क्वेश्चंस हमारी मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में थे वो मैंने साइड में लिख के रखे हैं। तो एम्बेडेड डेरिवेटिव वाला बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन आया था, हमने मैराथन में भी देखा था। फिर Ind AS 1 loan conditions breach, ये हर एक बच्चे को पता है, मतलब कोई जो पढ़ाई नहीं भी करके जाता है ना उसको भी पता है कि ये क्वेश्चन में क्या आंसर होना चाहिए। तो इतना बेसिक सा क्वेश्चन आया था, तो इंड एएस 1 था ये ओवरऑल। उसके बाद था आपका इंड एएस 116 लीजेस का क्वेश्चन था, लीज मॉडिफिकेशन जिसमें लीज टर्म इंक्रीज हो रही है, ये भी अपनी मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में था और 8 मार्क का क्वेश्चन आया था, बिल्कुल इजीली अप्रोचेबल अगर एक बार देख के गए होगे तो। फिर कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो हमेशा से आता ही आता है पेपर में, और, और मुझे लगता है कि शायद कभी उसको स्किप किया ही नहीं है इंस्टीट्यूट ने, तो कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के ऊपर भी नॉर्मल क्वेश्चन आया था, इजीली अप्रोचेबल। तो second number question easily approachable अगर एम्बेडेड डेरिवेटिव करके गए होंगे तो। थर्ड नंबर क्वेश्चन आराम से करके गए होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर इंड एएस 19 डीबीओ और प्लान असेट्स, ये दोनों चीजें आपको आ, हमेशा से करवाई गई होगी, चाहे आपने क्लासेस कहीं से भी ली हो, और ये हमारे क्वेश्चन मस्ट डू क्वेश्चंस में भी था। इंड एएस 20 ट्रीटमेंट ऑफ आपका डिफरेंट ग्रांट्स, अलग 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 ग्रांट्स होती हैं, वो भी ये सब चीजें क्वेश्चन बहुत ईजी थे। मतलब ये मैं बोलूं, मैं तो कह रहा हूं कि मस्ट डू क्वेश्चंस लिस्ट पर मैंने भी मस्ट डू क्वेश्चंस लिस्ट कहां से बनाई, आईसीएआई के मटेरियल से ही बनाई। तो लॉजिकली देखा जाए तो ये सारे क्वेश्चंस आईसीएआई के मटेरियल से आए, जिनमें से मैंने कुछ क्वेश्चंस पिक कर लिए और लकीली ये सारे क्वेश्चंस मेरे मस्ट डू क्वेश्चंस लिस्ट में भी आ गए। अब अगर बात करें इंड एएस 115 की, तो जो लोग डरते हैं 115 से, या सब लोग डरते हैं मुझे लगता है, पर 115 में इस बार इंस्टीट्यूट ने बिल्कुल ही लल्लू क्वेश्चन पूछ लिया और वो क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में भी है, हमने भी उसको अपनी मस्ट डू क्वेश्चंस में रखा था, 5 मार्क का, बहुत ही इजी क्वेश्चन। एक्सपेक्टेड नहीं था कि 115 में से सिर्फ 5 मार्क आएगा, मुझे लगा कि 10 मार्क का तो मिनिमम आएगा। फिर 101 का एक क्वेश्चन आ गया डीम्ड कॉस्ट और एलटीएफसीएमआई पर, डेफिनेटली ये बहुत शानदार क्वेश्चन था और मैं ये बोल सकता हूं कि हाँ ये क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन था, जिन्होंने 101 किया होगा तो डेफिनेटली उनसे बनना चाहिए। 101 के मैंने दोनों दो पार्ट्स के लेक्चर्स मैंने अभी रिसेंटली डाले भी थे यूट्यूब पर। इसके अलावा कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क पर क्वेश्चन आया जो कि नॉर्मली ठीक है थ्योरी क्वेश्चन एक आध आ ही जाता है, और रोड मैप के ऊपर किसी ने एक्सपेक्टेड नहीं एक्सपेक्ट नहीं किया था कि रोड मैप पर क्वेश्चन आ जाएगा, पर मुझे लगता है डुएबल था। तो ये क्वेश्चन सारे डुएबल थे। अगर कहीं पर तकलीफ हुई होगी तो शायद 101 में में भी तकलीफ हुई हो। फिर बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 6 की। क्वेश्चन नंबर 6 में accounting and technology cloud computing के ऊपर एक थ्योरी क्वेश्चन जो आना तय था। इसके अलावा 105 हेल्ड फॉर सेल और हेल्ड फॉर सेल में कैटेगराइज करने के बाद हम उसको रीमेजर करते हैं, फिर हम उसका रिवर्सल भी करते हैं ट्रीटमेंट करके, वो क्वेश्चन आया। और इंड एएस 34 का क्वेश्चन आया जिसमें हमें सेकंड क्वार्टर का करेक्ट प्रॉफिट निकालना था based on some information given.
इनमें भी कुछ क्वेश्चंस हमारे मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में थे। मतलब यहां पर मेरा बस फोकस ये नहीं है कि मैं मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में आ गया तो मुझे खुशी हो रही है। पॉइंट ये है, खुशी मुझे इस बात की हो रही है कि सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में थे। जो बच्चे ये सोच के डर रहे हैं कि सर ये तो क्वेश्चन बहुत टफ आया था सब्सिडरी प्लस एसोसिएट का, मैं आपको बता दूं, अगर आप एग्जाम्स खत्म होने के बाद शांति से इस क्वेश्चन को पढ़ोगे ना, मुझे यकीन है कि 80% बच्चे एक बार में ये क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। एक बार में। करना सिर्फ ये था कि कंसोलिडेशन बनाते वक्त आपको इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट को इक्विटी मेथड पे मेजर करना था, बस, और कुछ नहीं। और उसकी पोस्टिंग क्या होती, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ जाती और दूसरा आपका कंसोलिडेटेड रिजर्व्स एंड सरप्लस में वैल्यू बढ़ जाती, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना था। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बट हाँ, क्योंकि हम सबने पहली बार देखा तो थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन हुई होगी, आई एग्री ऑन दैट, और इसकी वजह से क्वेश्चन कहीं ना पूरा का पूरा पेपर कहीं ना कहीं लेंदी हो गया। तो ये था आपका डिस्क्रिप्टिव पार्ट। डिस्क्रिप्टिव पार्ट में मतलब ओवरऑल हमारा जो डिस्क्रिप्टिव पार्ट रहता है वो लगभग लगभग 84 मार्क्स का रहता है विथ चॉइस। और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि मतलब ऑलमोस्ट 75% हमारी मस्ट डू लिस्ट में से ही क्वेश्चंस बने थे। 75%। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि बिल्कुल सेम टू सेम अपने फिगर वाइज सेम थे, बट मैंने कहा था कि मस्ट डू क्वेश्चंस में अगर आपको दे रहा हूं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ हमारा पेपर हमसे बन रहा है कि नहीं, और हमारा वो टारगेट अचीव हो गया। मस्ट डू क्वेश्चंस जो बच्चा करके गया होगा उसको कोई भी क्वेश्चन नया नहीं लगा होगा, एटलीस्ट ये कंसोलिडेशन एसोसिएट छोड़ दे तो उसमें भी ये सारे पॉइंट हमारे मास्टर प्रॉब्लम में थे। अब बात करते हैं एमसीक्यू, जो पेपर लीक हो गया है। तो एमसीक्यू के अंदर आपको पता है, अच्छा पेपर उन्होंने जो फॉर्मेट रखा है उन्होंने एमटीपी को ही फॉलो किया है, जैसा फॉर्मेट एमटीपी में था उन्होंने वैसा ही फॉलो किया है, मतलब ऐसा ही होने वाला है। तो अब केस स्टडीज की बात करें सर, केस स्टडीज कैसे थे मेरे हिसाब से? देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर केस स्टडीज इजी थी, ठीक है, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर केस स्टडीज टफ थी। एक्चुअली मैं बताऊं केस स्टडीज टफ नहीं थी, टाइम टेकिंग थी। मतलब यार केस नंबर वन, चार पेज का एक केस, यार कौन देता है चार पेज का एक केस, मतलब पढ़ते पढ़ते टाइम वेस्ट हो जाए। तो हाँ केस स्टडी में टाइम कंज्यूमिंग था और उस वजह से बच्चों को थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन आया होगा। उसमें भी जो पहला केस था उसमें एसोसिएट के बारे में एक क्वेश्चन पूछा था कि कैश फ्लो स्टेटमेंट में एसोसिएट का क्या होगा, पीसी के बारे में पूछ लिया कि आपका पीसी कितना आएगा, गुडविल के इंपेयरमेंट के बारे में पूछ लिया। उसके बाद उन्होंने ट्रांजैक्शन प्राइस का एलोकेशन मतलब 115 के ऊपर दो दो मार्क का यहां पर पूछ लिया। वन वन थर्टी, वन वन थ्री के हिसाब से उन्होंने फेयर वैल्यू डिटर्मिनेशन का पूछ लिया और इंड एएस 109 के ऊपर भी पूछ लिया। तो ऑफकोर्स ये सारी बातें जब आ रही हैं एक साथ, इसमें मेजर इंड एएस कवर हो रहे हैं, तो मैं बोलूंगा कि यार ये केस नंबर वन बहुत अच्छा था। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से केस नंबर वन बहुत शानदार केस था। उसके बाद उन्होंने तीन सिंगल एमसीक्यूज दिए थे दो दो मार्क्स के, एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पर बहुत ईजी, प्रोफेशनल एंड एथिकल ड्यूटी पर बहुत ज्यादा इजी, और इंड एएस 2 के ऊपर कॉमन सेंस बेस पर इन्वेंट्री के ऊपर, तो वो उन्होंने दिया था। फिर केस टू, केस टू फिर भी डराने वाला नहीं था, मतलब पढ़ते वक्त ऐसा समझ में आ रहा था कि हाँ क्या क्या है। केस वन थोड़ा सा डराने वाला था पढ़ते वक्त। तो केस टू के अंदर उन्होंने Ind AS 16 revaluation, leases 23 associate once again, इस बार मुझे लगता है इंस्टीट्यूट को एसोसिएट से प्यार हो गया है, मतलब एसोसिएट के बारे में उन्होंने बहुत सारा कुछ पूछा है। फिर इंड एएस 21, फिर उन्होंने एनसीआई के ऊपर, और फिर उन्होंने गवर्नमेंट ग्रांट्स के ऊपर पूछा। अब क्या क्या नहीं आया पेपर में, जो मुझे याद आ रहा है अभी आपके सामने, मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने इंड एएस 33 ईपीएस के ऊपर कुछ नहीं पूछा है, ठीक है, इन्होंने इंड एएस 33 के ऊपर कुछ नहीं पूछा है। मोटा मोटी इन्होंने 36 के ऊपर मेजर पार्ट पर कुछ कुछ नहीं पूछा है, इंपेयरमेंट पर जो मेन मेन इंड एएस होते हैं हम उनकी बात करें। कैश फ्लो स्टेटमेंट पर उन्होंने एज सच कुछ नहीं पूछा, एमसीक्यू के अंदर हल्की सी पॉइंट पूछ ली, ठीक है। इसके अलावा और क्या नहीं पूछा उन्होंने, इसके अलावा इंड एएस 38 नहीं पूछा, इंड एएस 38 नहीं पूछा, इंड एएस 40 नहीं पूछा, इंड एएस 102 नहीं पूछा। ये बहुत बड़ी, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों, पर इंड एएस 102 से भी ऑलमोस्ट कुछ भी एज सच नहीं आया। तो ये कुछ इंड एएस है जिनसे कुछ भी नहीं आया था। 108 इंस्टीट्यूट का फेवरेट इंड एएस माना जाने वाला, इससे कुछ नहीं आया। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं, अगर आप ये वीडियो सुन रहे हो और आपका एग्जाम नवंबर 24 में है, तो आपको इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से करके रखना है, क्योंकि होता है एक, एक कॉमन सेंस है कि यार अभी नहीं पूछा गया तो अगली बार शायद ज्यादा चांसेस है कि पूछा जाए। So guys, all in all paper was good. It is not that much easy considering the MCQ part also, but it was yes definitely ये थोड़ा सा लेंदी पेपर था। डिस्क्रिप्टिव में थोड़ा सा कंसोलिडेशन छोड़ दें तो इजी था, एमसीक्यू में कहीं ना कहीं एमसीक्यू टाइम टेकिंग थे थोड़ा सा, इसलिए हल्का सा लेंदी हो गया, बस और कुछ नहीं था। Paper was very good. आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है पेपर के बारे में, आप मुझे जरूर बताना कमेंट में, ठीक है। और आई होप आई बिलीव कि जो जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं जिनका FR का पेपर था, उनका पेपर अच्छा गया हो। आप लोगों का कैसा पेपर गया मुझे जरूर बताइएगा। And all the very best for your AFM। आपका अगला पेपर एएफएम का है। मैं आपको ये बता दूं कि दो टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं। पहला, जो पेपर जब होके दे के आते हैं ना, तो उसके बाद थोड़ा सा वो चिल हो जाते हैं और वो अगले दिन से पढ़ते हैं। दूसरे होते हैं जो पहले दिन ज्यादा पढ़ लेते हैं और अगले दिन थोड़ा सा सुबह ज्यादा सो जाते हैं। मैं बोलूंगा कि आपको दूसरी कैटेगरी में होना है। अभी आपके अंदर की आग ऑलरेडी अपनी चरम सीमा पर है, मतलब अपना आप FR का लेके पढ़ाई बहुत ज्यादा हो चुकी थी, अपने आप को शांत मत करना। आज का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं तो कहूंगा कि जितना ज्यादा हो सके आप उतना देर तक पढ़ाई करो और फिर भले सुबह थोड़ा सा लेट उठना, क्योंकि अभी अगर आपने थोड़ा सा भी ब्रेक ले लिया ना तो गड़बड़ हो जाएगी। तो बस एएफएम के बारे में मैं आपको ये बोलूंगा कि अब से लेकर जिस दिन आप पेपर दे के आओ वो दिन आप अपना बहुत ज्यादा अच्छे से यूटिलाइज करना, बजाय अगले दिन पे।
तो बाद के दिन थोड़ा सा हल्का भी होगा तो चलेगा, आज का दिन आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। चलिए, ऑल द वेरी बेस्ट और मिलते हैं आगे के लेक्चर्स में। Thanks a lot.